तो चलिए आईए अब हम लोग पढ़ते हैं lesson 70 यहाँ पर हम लोग देखेंगे emphatic statement जोड़दार कथन कैसे कहा जाता है कैसे इसका इस्तिमाल किया जाता है आई यह हम लोग देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग कुछ examples देखेंगे और उसके बाद हम लोग exercise solve करेंगे यह start करते हैं ठीक है तो look at the following examples यहाँ मेरी अपनी कलम है this is my own pen यहाँ उसका अपना भाई है he is his own brother अब यहाँ पर प्रेशर दे रहे हो आप बता रहे हो ठीक है एक जोड़दार कथने कि मेरा पन है अपना भाई है वह घर पर भी नहीं था he was not even at home उसने शादी भी नहीं की he did not even marry आप ही ने मुझे पढ़ाया था it was you who taught me यही है वह पुस्तक जिसे मैं खोशता था this is the book that I was looking for अब देखे यहाँ पर आप क्या this is the book ठीक है आप emphatic statement बोल रहे हो इस तरह से यह खिलोना पत्ना में ही मिलेगा this toy can be had only in पत्ना चारो तरफ पानी ही पानी था there was nothing but water all around चारो तरफ खुशी ही खुशी थी there was nothing but joy all around तभी शिखारी आ पहुचा just then the hunter arrived तभी मैंने एक शेर देखा just then I saw a lion आगे देखे और examples परिश्रम करो तब ही सफल होगे परिश्रम करो तभी सफल होगे work hard only then you can succeed मैंने खाया तो था I did eat मैं उनसे मिलता तो हूँ I do see him मुझे एक स्कूटर भी है I have a scooter too मुझे भी एक स्कूटर है I too have a scooter अब बहुत लोग इसको ऐसे बोच सकते हैं कि मेरे पास एक स्कूटर भी है मेरे पास भी एक स्कूटर है ठीक है तो आईए हम लोग कुछ example solve करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि किस तरह से sentences बनाया जाता है ठीक है emphasis sentences exercise 70 translate into English यह मेरा अपना घर है this is my own house वह उसकी अपनी किताब है यह this is his own book मैं सभी मैं भी सफल हो सकता हूँ I can be successful too उसने मुझे पानी भी नहीं दिया he didn't even give me water वह गिरिफतार भी नहीं हुआ he was not even arrested वह कुए में कूत पड़ा कुए मतला well he jumped into the well मैं गया और वह भी गया I went and he went to आप ही ने मुझे गाली दी थी you abused me next वही लड़का है जिसने मेरी मदद की थी he is the guy who helped me अच्छी किताबे हम लोग अपनी मात्र भाशा में ही लिख सकते हैं मात्र भाशा मतलब mother tongue we can write good books in our mother tongue only चारो तरफ बालू ही बालू था there was sand all around नित्य व्यायाम करो तभी स्वास्त अच्छा रहेगा exercise daily only then you can enjoy good health रानी को एक बहन भी थी रानी अब देखें यहां रानी queen भी हो सकती है the queen also had a sister रानी को भी एक बहन थी अब यहां पर रानी as a name हम लोग यूज करेंगे रानी also had a sister मैं वहां जाता तो हूँ I go there मुकुल cricket खेलता तो है मुकुल plays cricket Ruby गाती भी है Ruby sings too Ruby भी गाती है Ruby sings too कर्योल पे हम भी अभी FE कर्या़ जैए सवीश मब कर्यों